नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS INDIA TAK, आपके साथ मैं हूं आसिफ सदकी। बिहार में कोरोना काल के दौरान पंचायत चुनाव की जो तैयारियां हैं वो जोरों शोरों से की जा रही है। राज्य निर्वाचन आयोग ने भी तैयारियां शुरू करने के लिए कह दी है और अनुमान है कि अगस्त सितंबर में चुनाव शुरू हो जाएगा। अब इसे लेकर के पंचायत चुनाव में किसी तरह की कोई गड़बड़ी नहीं हो तो इसको लेकर के भी तैयारी की जा रही है। खास बात आपको बता दें कि पंचायत चुनाव जो होता है उसमें वोटिंग के लिए वोकस वोट का इस्तेमाल होता है। मुखिया जो है धड़ल्ले से वोकस वोट का इस्तेमाल करवाते हैं ताकि उनकी जीत सुनिश्चित हो जाए। और इससे बचने के लिए अब जो है राज्य निर्वाचन आयोग ने नए तरतीब शुरू कर दी है। हर मतदाता केंद्र पर बायोमेट्रिक मशीनें लगाई जाएंगी, जहां पर से होकर के ही आपको गुजरना होगा। इससे यह होगा कि अगर आपने वोटर आईडी कार्ड ले रखा है और बायोमेट्रिक मशीन से सत्यापन होने के बाद ही आप आगे जा पाएंगे। अगर आपने किसी दूसरे का वोटर आईडी कार्ड लेकर के आप मतदान करने जा रहे हैं तब आप भारी फजीहत में फंस सकते हैं, क्योंकि राज्य निर्वाचन आयोग इस तर, इस बार किसी तरह की चूक नहीं करना चाहती है। खास बात यह भी रहे कि कोरोना काल के दौरान अगर मतदान जो हो रहा है तो इसमें मास्क पहनना अनिवार्य होगा, लेकिन अंत समय में आप अपना मास्क उतार करके दिखा सकते हैं, या फिर जो पीठासीन पदाधिकारी है वहां बैठे हुए वो आपका मास्क उतरवा करके आपका चेहरा पहचानने के लिए आपका मास्क उतरवा सकते हैं। तो बायोमेट्रिक मशीन लग जाएगी, जिससे जो है वोट में किसी तरह की धांधली जो है उस पर पूरी तरह से रोक लग जाएगी। तो इसलिए अपने क्षेत्र के जो मुखिया हैं वो अब सतर्क रह जाएं, क्योंकि अब इस तरह की तिकड़मबाजी से काम नहीं चलने वाला है। अब सीधे जो है जनता फैसला करेगी, आप काबिल हैं तो आप एक बार फिर से जीतेंगे, अगर आप काबिल नहीं हैं तो नए प्रतिनिधि को मौका मिलने वाला है। इसी तरह के तमाम खबरों को देखने के लिए आप NEWS INDIA TAK देखते रहिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कर लें।